बेसन हमड़े स्किन के लिए कितना हेलपफुल होता है वो हम सभी जानते हैं फेंट्स बेसन को हम सभी लोग स्किन क्यार के लिए यूज करते हैं मैंने इससे पहले और भी बेसन को लेकर विडियो वने थी तो आप मेरे चैनल पर जाके देख लेना उस पे भी आपको बहुत ज़्यादा information मिलेगी बेशन के बारे में आज में आप लोगों के साथ सेयर करने बाली हूँ बेशन के साथ तीन ingredients mix करके आप लोगों का skin गर्मी के दिनों में भी कैसे glowing और ब्राइटनिंग करेगा उसी का ही एक remedy इस remedy को सिर्फ आप गर्मी के दिनों में ही नहीं साल में आप किसी भी सीजन पर यूज कर सकते हो सो सब सीजन में आपका skin glowing और ब्राइटनिंग लगेगा Hello everyone welcome back to my channel मैं हू साना फ्रेंट्स गर्मी के दिनों में हमारे skin पर बहुत ही तरह के problem दिखाई देती है तैसे धूप से skin कला पर जाता है skin पर रैस निकला आता है skin पर कला कला दग पर जाता है and friends धूप के वज़े से tan पर जाता है इस तरह के सारे problem का solution मिलेगा मेरा इस remedy से इसको लागाने के बाद friends साबुन या फेस्वास यूज मत करना तो उससे इस remedy का फाइदा नहीं मिलेगा friends इस पैक को apply करने से पहले आप अपनी face को साबुन या फेस्वास से अच्छी तरह से wash कर लीजिएगा तो चलो देखते हैं इस remedy को बनने के लिए कौन कौन सी ingredients लगेगा इस वीडियो को start करने से पहले आप लोगों के पास मेरा एक चोटा सा request है मेरा आज की वीडियो आपको अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को एक like करके ऐसे helpful वीडियो पाने के लिए आप मेरे चैनल को subscribe कर दीजिए फ्रेंड्स आज का remedy का main ingredients है बेसन तो मैं एक कटोरी पर ले लेती हूँ 1 spoon बेसन next add करना होगा थोड़ा सा rose water और add करना होगा 1 spoon raw milk या कच्छा दूद और last में add करना होगा थोड़ा सा निम्बु का रज अब इन सारे ingredients को mix करके एक smooth paste बनाना होगा पैक रेडि हो जाने के बाद उसको face और neck पर apply करना होगा तो मेरा paste रेडि है face पर apply करने के लिए friends मैंने लिया था बेसन बेसन हमारे skin को अंदर से deeply clean करता है बेसन यूज करने से skin का खोया हुआ glowing बापस आता है बेसन धूप में जला हुआ काला दाग remove करने में समता रखता है बेसन हम लोगों का skin से धूल गंदेगी और death cells को remove करके skin को अंदर से glowing बनाता है next add किया था rose water rose water गर्मी में हमारे skin को hydrate रखता है और ये skin को clean करने में help करता है rose water skin से open pores और large pores को हटने में help करता है next add किया है कच्चा दूद या raw milk कच्चा दूद हम लोगों का skin पे cleanser के तरह कम करता है इसी के साथ हम लोगों का skin lightening और brightening करता है सबसे last मैंने add किया है निम्बू का रस निम्बू का रस में vitamin C मौजूद होने के करण ये हमारे skin को color परने नहीं देता और tanning pigmentation से छुट कर दिलाता है friends इस face pack को apply करने के बाद 15-20 minute के लिए छोड़ देना होगा जब तक ये पुरा dry होना जाए ड्राइ होने के बाद normal पानी से हलका हाथों से रब करके धोली जिएगा इस remedy को हपते में 3-4 दिन यूज़ करना होगा अगर possible हुआ तो हर रोज यूज़ कर सकते हो तो आप देखोगे गर्मी के वज़ए से आपका skin पर जो problem होता है वो सारे problem नहीं होगा इस remedy को बना के यूज़ करने के बाद उसका result क्या इसा मिला कॉमेंट में बोलना जरूर